हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? बहुत दिनों के बाद दो दिन की छुट्टी थी, क्लासेस भी नहीं ली थी, तो date sheet आपकी आ चुकी है। उस टाइम पे मैंने date sheet पूरा एनालिसिस तो नहीं किया, आज मैंने इस date sheet को देख के फिर आपसे एक बार डिस्कस सोचा कर लेते हैं कि सर जो date sheet है ना b.com ऑनर्स की, पहले मैं डिस्कस कर लेता हूँ। b.com ऑनर्स के अंदर पंद्रह दिसंबर से, तो आप एक्सपेक्ट करके चलिए ये पंद्रह दिसंबर का बारह दिसंबर भी हो सकता है और पंद्रह दिसंबर का आपका अठारह दिसंबर भी हो सकता है, दोनों हो सकता है exam स्टार्टिंग। अब जिन बच्चों के ई आर हैं पिछले सेमेस्टर में, क्योंकि देखिए ये सेमेस्टर पाँच की date sheet मैं मान के चलूँगा, सेमेस्टर पाँच की date sheet है ये। हालांकि एक और तीन के जो पेपर इसमें गिवन है वो पुराने कोर्स वाले ई आर बच्चों के हैं, नए कोर्स का date sheet नहीं है ये, पुराने कोर्स का जो cbcs मोड था। यहाँ पे क्लियरली मेंशन है आपको, ये जो है cbcs मोड का होगा। और नियर बाय नए वाले कोर्स का भी मान के चलो इसी के आसपास date sheet आने वाला है। तो अठारह तारीख को एच आर एम, इसमें से जो भी आपने चूज किया हो सेमेस्टर तीन, अब ये तीन वगैरह तीन सेमेस्टर का चल रहा है। एक्चुअल हम पांच का देखें तो उन्नीस दिसंबर से, अगर जिनका ई आर ना रहा हो तो वो प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग पहला पेपर होगा उसका उन्नीस दिसंबर को, जो कि बहुत टाइम है। लेकिन जिनके सारे पेपर क्लियर हैं उन बच्चों को कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, बहुत अच्छी date sheet है। लेकिन जिनके पूरे पेपर क्लियर नहीं है, जैसे मान लो किसी का एच आर एम में आ गया तो अगले दिन ही उसको ये देना पड़ेगा, इसके बिटवीन द टाइम नहीं है, फिर अगले दिन ही ये देना पड़ेगा क्योंकि फाइनेंशियल अकाउंटिंग है, काफ़ी बच्चों के एफ ए में भी है। तो ये आप date sheet देखो कि बीस इक्कीस पेपर डेली ही लेना है du को, पंद्रह के बाद कुछ दिनों का गैप है, इसके बाद आप देखोगे तेईस बाईस तक, उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, इस बात को ध्यान रखिएगा। बहुत बच्चों का इनकम टैक्स में ई आर आया है और फाइनेंशियल मैनेजमेंट के बाद सीधा इनकम टैक्स पे आ जाना है। मैं आपको अलर्ट कर रहा हूं, इसके लिए आपको अभी से ही तैयारी और अभी से ही नोट्स बनाने पड़ेंगे, यू हैव टू। तो सर छब्बीस के बाद देखिए सत्ताईस, अब इसके अंदर जिसका बिजनेस लॉ में हो बेचारा मैनेजमेंट या किसी एक पेपर में फंस जाएगा वो। तो date sheet बहुत अच्छी date sheet है और पेपर आपका लगभग लगभग उनतीस दिसंबर को खत्म हो जाएगा। तो लेकिन उन बच्चों के लिए थोड़ा सा अच्छा date sheet मानूंगा जो बच्चे के सारा पेपर बैक क्लियर है, कोई भी ई आर नहीं है। जिन बच्चों का ई आर है वो बच्चे फंस सकते हैं क्योंकि पेपर का कुछ नहीं पता कि बैक टू बैक आ जाए। तो अभी से ही आपको ना प्रिपेयर करके चलना पड़ेगा, अभी से ही आपको सारी चीजें प्रिपेयर करके चलना पड़ेगा। सेम मैं बात करूं प्रोग्राम की भी ना, तो प्रोग्राम की देख लेते हैं। चलिए देखिए, अगर मैं प्रोग्राम की भी बात करूं आपसे date sheet की, तो 14 15 लगातार पेपर चल रहे हैं, फिर 18 19 20, और एक्चुअल देखा जाए सेमेस्टर 5 21 से स्टार्ट है, जिसमें HRM principle of marketing है। लेकिन जो बच्चा 20 तारीख को जिसका एफए में होगा उसके बाद ये आ जाएगा सीधा का सीधा। तो इस सिचुएशन में देखा जाए ना तो जिनके सारे पेपर क्लियर हैं उनके लिए date sheet बहुत अच्छी बात है, सही date sheet. जिनके पेपर क्लियर नहीं है वो समझिए आपका रेगुलर ही पेपर होने वाला है और वो बहुत हेक्टिंग होने वाला है। और एक चीज़ ध्यान रखिए, जब आप मैं बात कर रहा हूँ सेमेस्टर 5 की, तो मैं मान के चलूँगा आप तो सेमेस्टर 5 में हो, और सेमेस्टर 5 में जो बच्चा एक पेपर में भी अगर रह जाता है, फेल होता है, तो उसका 1 ईयर पूरा जाएगा, पूरा 1 ईयर लॉस होगा उसका। काफी बच्चों का है सर एमबीए कर सकते हैं क्या, हमारा एक ही पेपर रुक गया, नहीं कर सकते। क्या एमकॉम कर सकते हैं? नहीं कर सकते। क्या सीए सीएस कर सकते हैं ग्रेजुएशन में? बिल्कुल नहीं कर सकते। तो इस बात का खासा ध्यान रखना है कि आपको एक पेपर भी नहीं रुकना चाहिए, उसके लिए आपको अभी से ही करना पड़ेगा। जो बच्चे जॉब कर रहे हैं स्पेशली उनको अभी से थोड़ा-थोड़ा टाइम निकालिए। लास्ट में चलो आपने सेमेस्टर 1 2 3 में एक्सपेरिमेंट मार लिया, जितने आए ठीक है बढ़ गए, अब बढ़ने वाली बात नहीं, अब तो आप फेल ही हो, एक पेपर में फेल तो फेल, क्योंकि पूरा साल ही जाएगा। अब इस 5वें पेपर में जो बच्चा फेल होगा वो अगले साल 2024 के अंदर आपका जाके दिसंबर में पेपर देगा, तो एक साल तो चले ही गए आपके। और नॉर्मली आप तो भैया तेईस चौबीस के अंदर तो आप ग्रेजुएट हो जाओगे अप्रैल मई में, लेकिन अगले साल दिसंबर में फिर रिजल्ट आएगा जनवरी में, बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए सभी बच्चों से मैं कहूँगा कि भाई date sheet आई है, जिन बच्चों के ईआर है वो अपने टाइम टेबल को बना लीजिए, उसी के हिसाब से पढ़िए। क्लासेस चल रही हैं, क्लासेस भी स्टार्टिंग से लेके चलिए सारे सब्जेक्ट्स के, ऐसा नहीं कि सब्जेक्ट्स हम बाद में लेके चले। तो मुझे बस एक थोड़ा सा अलर्ट करना था, मैं डरा नहीं रहा, मैं आपको बस बता रहा हूं कि ये प्रॉब्लम या ये दिक्कतें हो सकती है बच्चों के साथ, ठीक है। अब बहुत बच्चे ना इनकम टैक्स में ईआर आई है तो इनकम टैक्स के अमेंडमेंट पूछ रहे हैं, तो अमेंडमेंट जो है ना वो 1 तारीख के बाद डाल दूंगा मैं, चालू कर दूंगा मैं। और जो बच्चे हमारे एप्लीकेशन पे है उनके पास जैसे भी है लाइव क्लास में कुछ सेशन लाइव लूँगा कि किस किस तरीके से जो चेंजेस हुए हैं उसको कैसे करना है, ठीक है। बहुत बच्चों का एक और डाउट था, कॉमन डाउट, सर 10 year. तो मैं आप सभी बच्चों को बता दूं, 10 year जो एफएम का है ना, फाइनेंशियल मैनेजमेंट का, आपका जो 10 year जिसके अंदर मैंने नोट्स डाले हुए हैं वो 10 year मार्केट में आ चुका है, मार्केट में 10 year आ चुका है। आप अपने नियर बाय शॉप पे जा सकते हैं। 10 year का नाम क्या है, shiv das का।
शिवदास का टेन ईयर है। मैं आपको ना एक काम करता हूँ, सीधा जो मेन वहाँ के हेड है सेल्स पर्सन में, मैं उनका नंबर ही प्रोवाइड कर देता हूँ आपको सीधा। कहाँ गए गिरीश जी, लीजिए आप इस नंबर पे देखो ऑनलाइन जैसे आप वेबसाइट से ऑर्डर करते हो ना तो एक दिक्कत हो सकती है, थोड़ा डिले होगा, यहाँ से आपको जल्दी डिलीवर हो जाएगा जो। और मैं तो सबसे बेस्ट ऑप्शन कहता हूँ कि आपके नियर बाई शॉप पे जाइए और बोलिए शिवदास का ये टेन ईयर दे दीजिए, मिल जाएगा। चाहे बच्चा सेमेस्टर तीन का हो पाँच का हो, आ चुका है टेन ईयर फाइनेंशियल मैनेजमेंट का। सर नंबर फिर भी मैं दे देता हूँ, seven D zero triple one four seven six three zero, ये फ़ोन नंबर है। इनका नाम मिस्टर गिरीश है। आप इनसे डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं। टाइमिंग रहता है दस से छः, और इनको कॉल करके डायरेक्टली आप अपने टेन ईयर को मंगवा सकते हैं। ठीक है, आपको एड्रेस देना होगा, पेमेंट करना होगा। मेरे ख्याल कैश ऑन डिलीवरी का भी ऑप्शन अवेलेबल होगा वहाँ पे, तो वो कर सकते हैं। तो राइटर भी मैंने बता दिया शिवदास, उसके अंदर जो नोट्स डाले हुए हैं अपडेटेड, जो लास्ट ईयर के क्वेश्चंस पेपर वगैरह थे वो सारे कुछ मैंने डाल दिए हैं। और उस टेन ईयर का पूरा सोल्यूशन भी मैंने वीडियो के फॉर्म में तैयार कर लिया है, जो कि मिल जाएगा, जो बच्चे हैं धीरे धीरे मिल जाएगा। तो बस आपको यही बताना था। और एक रक्षाबंधन का सेल चल रहा है, रक्षाबंधन पे जो बच्चे एनरोल होने चाहते हैं तो आपका कॉम्बो पैक जो है वो थ्री नाइन्टी नाइन का है। कॉम्बो का मतलब एक सब्जेक्ट चार सौ का है। अब जैसे मैं बात करूं सेमेस्टर पाँच में, तो आपके तीन सब्जेक्ट, चारों सब्जेक्ट हम पढ़ा रहे हैं सेमेस्टर पाँच के अंदर, चाहे एफएम हो, चाहे प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग हो, चाहे आपका इकोनॉमिक्स हो, चाहे मैनेजमेंट अकाउंट है, चारों सब्जेक्ट है। और ये कॉम्बो जो है आपका तीन सौ निन्यानवे के हिसाब से, यानी चार सौ रुपये के हिसाब से आपको ये कोर्सेज लाइव क्लासेस के लिए आपको मिल जाता है। बाकी यूट्यूब पे वीडियो डलेगी, जिनको लाइव क्लास या डाउट सेशन वगैरह का लेना है वो ले सकते हैं। जिनको डाउट वगैरह खुद लगता है कि सर हम कर लेते हैं, हमारे इतने ऐसे डाउट नहीं आ रहे, तो आप यूट्यूब से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्लासेस प्रॉपर आती रहेगी, जानकारी मैं देता रहता हूँ। इसके लिए आपको चैनल को सिर्फ सब्सक्राइब करना है और टाइम टू टाइम मैं डेली वीडियो डालता हूँ, आपको देखते जाना है। क्योंकि अब मेरे साथ एक प्रॉब्लम ये भी आ रही है कि मैं इसके अंदर और भी एमबीए एमबीए के भी मैंने कोर्सेज लॉन्च कर दिए हैं, एमकॉम के भी कुछ कोर्सेज मैं लेके आ रहा हूँ। तो एमबीए और एमकॉम के लिए मैं सोच रहा हूँ इसी चैनल पे डालूँ या फिर अलग से चैनल बना के डालूँ, क्योंकि हम मिक्सअप हो जाएगा, बच्चे फिर परेशान ना हो जाए।
तो आप कमेंट में सजेशन भी करिएगा और अपना वैल्यूएबल फीडबैक भी दीजिएगा कि अभी तक आप पढ़ के कैसा लग रहा है, चैनल पे नहीं लग रहा है, ठीक है ना। तो बहुत बेसिक सी चीज़ें थी date sheet, बस आप प्रिपेयर हो जाइए, don't waste your time. Last में भागने वाला मत काम करिए, सेमेस्टर पाँच है और ये आपके करियर पे रहेगा। कई बार तो ऐसा भी होता है कि आपकी जॉब जो है ना ग्रेजुएशन पे डिपेंड करता है। बहुत सारे बच्चे SSC, CGL, UPSC, CA, CS, MBA, LLB, बहुत सारे ड्रीम्स है, या इंडिया से बाहर जाना है। तो भाई साहब मैं कहने वाला हूँ कि सिर्फ और सिर्फ आपको इसमें मेहनत करनी पड़ेगी स्टार्टिंग से। दो सेमेस्टर आपके ऐसे ही जाएंगे थोड़े से, सब्जेक्ट इजी है, आप शुरू से पढ़ेंगे कोई दिक्कत नहीं आएगा। आप जॉब कर रहे हैं करिए, आपकी नीड है, और मैं ये नहीं कह रहा जॉब नहीं करिए, जॉब करना ठीक है, लेकिन साथ के साथ एटलीस्ट रात को वन आवर में निकाल के पढ़िए। पंक्चुअलिटी, अगर मेरे से कोई पूछता है कि भैया क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है पढ़ाई में, तो मैं सबसे पहले कहूँगा डिसिप्लिन, रेगुलर। अगर आपने रेगुलर पढ़ाई करी, भले ही एक घंटे पढ़िए, मैं नहीं बोल रहा कि पाँच घंटे पढ़िए, छः घंटे पढ़िए, कुछ नहीं होता भाई साहब उससे पढ़ने से। आप अभी से आदत डालिए, सिर्फ वन आवर, टाइमली वन आवर। पहले दिन दुख होगा, दूसरे दिन दुख होगा, एक हफ्ते के बाद रूटीन जब बन जाएगा ना, कंटिन्यू रखिए आप पूरे, तो उसके हिसाब से ठीक रहेगा। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।